मुश्कार गुजरात की चुनाव चौपाल में आपका स्वागत है चुनाव की रण भेरी बच्चुकी है रण वाकुनों ने मैदान भी समाल लिया है जीतार का फैसला तो बाद में होगा लेकिन फिलहाल राजनीती के दंगल में क्या चल रहा है आज हम इसी पर चर्चा करेंगे इस वार गुजरात बिधान सवा में जीत के लिए पूरा जोड लगा रही कांगरेस के लिए हर्दिक पटेल ने थोड़ी मुश्किलें तो बढ़ा ही दी है दरसल हर्दिक चुनाओं में एक दरजन से ज़्यादा सीटें चाहते हैं जबकि कांगरेस उन्हें आधा दरजन सीटें देने के लिए भी राजी नहीं है दूसरी और ठाकोर सेना के नेता अलपेश ठाकोर भी कांगरेस की नाओं में सवार हो गए है अलपेश OBC से तालुक रखते हैं जिनकी जाती का OBC में 30% हिस्सा है इन दोनों ही नेताओं में बिरोधा भास भी हैं हर्दिक पटेल जहां पाटीदार अरक्षन के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं उन्हें अलपेश ठाकोर अरक्षन के खिलाफ हैं अब देखना ही है होगा कि कांग्रेश किसके लिए ज्यादा टिकटों का अरक्षन करती है अब अलपेश ठाकोर की बात चल निकली है तो आपको यह भी बता दे कि उन्हें तो उनके ही कारिकरताओं ने जटका दे दिया है हुआ यह कि गुजराती नौवर्ष के मौके पर उनके संगठन ठाकोर सेना के प्रमुख नेता चतुर सिंग समेथ दोसो सदश से भाजपा में शामिल हो गए है इन लोगों को इस बात का गुस्सा था कि सामाजिक आंदोलन चलाने वाले अलपेश राजनीती में उतर गए अब यह तो चुनाव परणाम के बाद ही पता चलेगा कि कांगरेस अलप से ज्यादा की और बढ़ती है या फिर भाजपा की चतुराई इस बार भी चलेगी अब जब दोनों ही पार्टियां चुनावी दंगल में खम ठोकर उतर ही गई है तो जो राजमाईश भी होगी और शक्ती प्रदर्शन भी होगा ही कांगरेस प्रवक्ता प्रियंका चतुरवेदी को ही लें उन्होंने ट्विटर पर लोगों को यह बताने में देर नहीं लगाई कि कांगरेस उपाद्यक्षर राहुल गांधी अकिडो में ब्लैक बेल्ट है अकिडो जापानी मार्शल आर्ट है उन्होंने यह भी बताया कि प्धान मंत्री नरेदर मोदी फेकिडो में गोल्ड बेल्ट है अब आपको यह बतानी की जरुवत तो नहीं है कि मोदी के विरोधी उन्हें फैको विशेशन से नवाशते है प्रियंको को शायद उमीद नहीं होगी कि उनका यह बार उन पर ही भारी पढ़ जाएगा उनका ट्रीट करना था कि लोगों ने उन्हें ट्रॉल करना शुरू कर दिया उन्हें चाप लूफ तो कहा ही राहुल गान्थी पर भी तीखे खमले की है भे कहावत तो हम सब को याद होगी कि चौबे जी चौबे जी बनने गए रह गए दुबे जी चुनाव अपनी जगह है अब शादियों का माहौल भी शुरू होने जा रहा है ऐसे में यदि आपके परिवार में कोई शादी समार हो या अन्य कारिक्रम हो तो आप पार्टीदार नेता हर्दिक पटेल से सलाह लेना न भूलें क्योंकि वे आपको वीडियो ग्राफिक का खर्चा बचाने का कारगर नुस्खा बता सकते हैं हुआ यूँ कि पिछले दिनों ताज होटल के CCTV फुटेच लीख हुए थे जिसमें कसित तोर पर हार्दिक पटेल एक सूट केश हाथ में लिए दिखाई दे रहे हैं बस फिर क्या था फुटेच देखर हार्दिक का हरदय भारी हो गया और उन्होंने ट्वीट कर दिया कि यदि आपको शादी पार्टि में वीडियो ग्राफिक का खर्चा बचाना है तो ताज में इस तरह के आयोजन करें अब वीडियो की क्वालिटी के बारे में तो आपको हार्दिक पटेल ही जादा अच्छे से बता पाएंगे पार्टी की बाद चली है तो चलते चलते भाजपाद्यक्ष अमित शाह की भजिया पार्टी की भी बात कर ही लेते हैं गुजरात बिधान सबाचुनाव की घोशना के बाद एक दिन देर रात अमित भाई एहमदाबाद के खाडिया इलाके में भजिया हाउस पहुँच गए बहां उन्होंने भजिये और अन्य गुजराती बेंजनों के चटकारे तो लिये ही लगे हाथ टिक्टों पर भी चटचा कर डाली शाह की इस पार्टी में गुजरात भाचपाद द्यक्ष जीतू बागानी और राजी के ग्रिह मंतरी परदीप सिंग जाड़े जाभी मौजूद थे अब स्वाद के इस राजनीती में किसका मन मीठा होगा और किसका स्वाद बिगड़ेगा यह है तो टिक्टों की घोशना के बाद ही पता चलेगा तो चुनाबी चौपाल से हमारी है जानकारी आपको कैसी लगी हमें जरूर बताईएगा अगली बार फिर नई जानकारी के साथ आपके समक्ष हाजिर होंगे तब तक देखते और पढ़ते रहें वेब दुनिया नमस्कार